पूछता है उत्राखंड में आप सभी का स्वागत है और मैं हूँ आपके साथ सुभाज कोड आज पूछेगा उत्राखंड की आखिरकार क्या उत्राखंड की राजदानी दहरादून की सूरत बदलेगी ये सवाल हम इसलिए पूछ रहे हैं क्योंकि स्मार्ट सिटी के नाम पर ये कहा गया था कि दहरादून की तस्वीर बदल जाएगी लेकिन जून 2017 को जिस समार्ट सिटी के नाम पर उत्राखंड में काम शुरू हुआ खासता और से राजदाने दहरादून में तब से लेकर अभी तक समार्ट सिटी के कार्या कहींने कहीं सवालों के घेरे में हैं और सवाल लगातार अभी भी पूछे जा रहे हैं क्यूंकि जो तै समय था वो निकल चुका है और तो हजार बाइस में भी सड़कों में गड़े हैं नाले खुदे हुए हैं लोगों को काफी परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है लेकिन स्मार्ट सिटी जिसका इंतजार उत्राखंड की जनता और खास तौर से राजधाने देरदून की जनता कर रही थी व कॉंग्रेस के परदेश अध्यक्ष कड़िश गोधियाल ने कहा कि लोगों को आज भी सड़कों की जगा कड़ों पर गाड़िया चलानी पड़ रही है और इससे कहीं ने कहीं दुरगटनाएं भी बहुत ज़ादा हो रही हैं तो वहीं पूरू मेयर और वरतमाल में बीजे कर्कार क्या कहा गड़ेस को दियाल और विनुच चमॉली ने आमिक साहजी कहके तो गए बहुत बड़े गड़े पड़े हैं यह स्मार्ट सिटी का ही काम है कि बहुत बड़े गड़े देरादुन के सड़कों में पड़े हैं मैं समझता हूं कि स्मार्ट सिटी किसी भी नागरिक को जो देरादुन में निमाज करता हो ऐसा ऐसास होता है कि smart city का कार्य प्रारंब होने के बाद आज 3-4 साल का समय बीत गिया है आज कहीं कोई बदलाव लगता है हर जग़ा बंडे है हर जग़ा दिकती दिकते हैं तो मैं तो समझता हूं कि smart city का काम इस सरगार ने देरादून को और कि खरावी की उर लिजाने के प्रारंब किया ऐसा ऐसास होता है यह ठीज ढंग सेकर काम पड़ते इनका लग्ष इस्पष्ट होता इनकी सूच स्पष्ट होती रष्टाचार की भावना इनके मन में नीगित नहीं होती तो यह काम अंजाम तक पहुंचता और अच्छा प्रोजक्ट है और साड़े चोड़े सो क्रोर के प्रोजक्ट है चोटा मोटा नहीं है और काम भी चला है यह काम की गति को लेकर काम की गुनवत्ता को लेकर और जो नियोजन का पक्ष्य है इसको लेकर तमाम सवाल खड़े हो रहे हैं बार-बार हम अक्वारों में भी दिर्यिकारियों को करना होता है तो उनका काम मुझे कर horrific काम नी कलती है और काम में प्रजेक्ट पूरा हो जाना चाहिए था आपने सुना किस तरीके से कॉंग्रेस के परदेश अज्यक्ष ने भी सरकार को कट घरे में खड़ा किया है उन्होंने कहा है कि जो समय था उस समय तक काम तो पूरा हुआ नहीं लेकिन सिती और बेहकार यानि कि और बदहाल राजधा पानी देहरादून की कर दी है स्मार्ट सिटी के नाम पर सभी जगा रोडों को खोद दिया गया है नालों को खोद दिया गया है और इसके चलते लोगों को सबसे ज़ादा परिशानी का सामना करना पड़ रहा है तो वहीं विनोच चमोली जो की विधायक हैं बीजेपी से उन्होंने कहा इसमें लापरवाही अधिकारियों की हैं इसी पाना चर्चा करेंगे चर्चा में हमार साथ जो महमान जुड़े हैं बीचे पी से पवन्त उमर जी हमार साथ हैं और कॉंग्रेस से गुल मुहमर जी हमार साथ हैं इसके साथ ही कुछ देर में वरिश पत्रकार आजे पांडे जी भी हमार साँ जोड़ेंगे लेकिन शुरुवात करते हैं सबसे पहले पवन तोमर जी आपसे तोमर जी सबसे महतपूर चीज यह कि स्मार्ट सिटी वो प्रोजक्ट जो पीम नरेंद मोदी का ड्रीम प्रोजक्ट था लेकिन जून 2017 में इसकी शुरुवात त पड़ रहा है सडकों में गड़े हैं और लोगों को उससे काफी परिशानी हो रही है जी कवन तोमर जी जी आपका बहुत बहुत धन्यवाद इस चैनल के माध्यम से मैं आप कोई बताना चाहूंगा देखिए कुछ खामिया जरूर रही है इसमाज शिटी को लेकर के जहां तक सवाल है इसमाज शिटी अनेक सहरों में हमने प्रोजेक्ट मानिय प्रधान मंत्री जी के निर्द्य सनुसार उत्राखण में लाग हुआ और उस पर सरकार ने काम सुरू किया और काम सुरू करने के उपरांत भी कुछ अधिकारियों के माध्यम से थोड़ी बहुती कमी रही है उन अधिकारियों को बीच में एक बार सरकार द्वारा नोटिस द्वारा माध्यम से पूछा भी गया और जहां तक सवाल है कि कॉंग्रेस आरोप लगा रही है कॉंग्रेस का काम है केवल आरोप लगाना जब यह लोग थे तब यह एक इनका 46 में आपको या दिलाना चाहूंगा कि पिछली बार आपने देखा होगा 46 वर्सों से जो इनकी परियोजनाई लटकी पड़ी थी उस पर काम भारती जन्ता पार्टी ने शुरू किया और आप यह देखिए कि हमने कितना इस्वाश्रिटी के माध्यम से कुछ काम पूरा हुआ कुछ काम अभी प्रो जहां तक अभी गोन्याल जी बोल रहे थे मैं इसे एक सवाल करना चाहूंगा अपने प्रदेश के अध्यक्स जी से जो कॉंग्रेस के हैं कि आपकी 46 वर्सों से परियोजनाई खाली पड़ी थी उन पर काम नहीं हो रहा था वो लटकी पड़ी थी भारती जन्ता पार्टी सवास्थे के पड़ी जागरत होते हुए उन पर काम सुरू किया अनेक सहरों में आपने देखा होगा हरीद्वार से लेकर के सडकों का एक तरश जाल बिछा दिया गया जहां जाम की होती थी आज वहां पूरी तरह से जाम नहीं होएं आप देखोगे दिल्ली से आप हरदवार जब आते हो तो मातर दो डाइ घंटे में आप यहां पहुंच आते हो पहले 6-6 घंटे लगते थे तो ऐसा नहीं है कि कारिय नहीं हुआ हाजारों हजारों कारिये भार्टे जनता परकटी के मारतिसंद में हुए हैं हाँ मैं जहां तक सवाल देरा-दून का है वो इस देरा-दून का अब तक हमें पूरा करना चाहिए था लेकिन वह कारिये तेजी से भी चल रहा है और उसपर कारिया चला है ऐसा नहीं कि वो दुराव लटका पड़ा है और अब आने वाले सेमय में ते बने में आधिकारियों की कमी रही लेकिन आप तो जिरो टॉरलैस की सरकार थें आप की पू prescription की सरकार थी máximo अधिकारी ऐसे काम नहीं करते वे नजर आये लेखिये उत्त्रा खड़ में ऐसा नहीं के दिधिकारी और नहीं किया उत्त्रा खड़ में एक अमूर historically कि और और ने ने विधाय क्या करें वह उनकी अपना एक सोच हो सकती है मैं तो एक परवक्ता होने के नाते बोल रहा हूं कि ऐसा नहीं है कि उत्त्रा खण में अमूल चूल परिवर्तन हुआ अमूल चूल विकास कारी हुए और वह अधिकारियों के माध्यन से हुए हां कहीं अधिकारियों की जो ढील ढहला है रही है उन पर उनसे जवाब तलब भी किया जाएगा और किया भी गया है और जहां तक सवाल है कि ऐसा नहीं है कि प्रोजेक्ट वो रोका गया है हां कि अधिकारी काम तो कर रहे हैं लेट लफीती भी नहीं है और काम प्रगती पह जल्द हो जाएगा लेकिन इसका खामियासा भूगते का कौन उत्राखंड की जनता राजधानी देरादून की वो जनता जो रोजाना बजार जाती है और ऐसी स्थिति में जाती है यदि वो सफे पहित कपड़े पहन के जाती है तो काले होकर आज़ते दोल से ऐसी स्थिति है राजधानी देरादून की कुल मुहमाद जी कुल मुहमाद जी आप अन्म्यूट कर लीजे पहले दो आप सुन पा रहे हो जी जी बोलिए बोलिए पहमाद ओमर जी ने दो बात कही बहुत अच्छा लगा इन्हों ने मैं बताना चाहूंगा आपके चैनल के माध्यम से जन्ता को इन्हों ने कहा कि अधिकारियों ने काम नहीं किया भारतिय जन्ता पार्टी सिर्फ और सिर्फ ने पहले तोमत धूबना जांती है दूरुस कर लीजिए आपके बीच में नहीं कहा है बहुत हैं नहीं थोड़ी बहुत ही कमी रहे आता नहीं हो प्रोजेक्ट हमने बंद कर लिए आपकी मेरी बात सुनी बड़ेगी मैं आपकी चुपचा बात सुनता रहा है आप भी सुनीए भारतिये जन्ता पार्टी हमेशा कहीं ना कहीं या तो अधिकारियों पर ठीक प्रफोर देती है मैं बड़े भाइसाब पवंत उमर जी से जानना चाहूंगा जो 46 वर्सों की योजना है पर्योजना की इन्हों ने बात की है कि पिछले 46 वर्सों से कांग्रेस की पर्योजना को का भारती जनता पार्टी ने पूरा करने का कारिये किया है यह उनमें से एक य जबाब आएगा बिल्कुम 46 वर्सों का इन्होंने उदारन गया है कि 46 वर्सों की पर्योजना की बात की के कांग्रेस की पर्योजना है बारती जनता पार्टी ने पूरी करने की कारिये किया है मैं इन से जानना चाहूंगा कि आप एक ऐसी योजना बता दीजिए जो पिछले 46 वर्सों सो टिकी थी और आपकी सरकार ने उसको पूरा करने का काम किया फिर इन्होंने स्मार्ट सिटी के उपर बात की स्मार्ट सिटी में इन्होंने कहा कि हमारे अधिकारियों ने बहुत मैं और सीर्फ देरह दून है वह सुनदर दून सक्सरता दून के नाम से जाना जाता था जिसको हिंदी में सुनदर कहा जाता है उड़ों में खुबसूरत कहा जाता है इन्होंने उसका लाम के सब्सक्राइब तो सुन्दर दून को सब्सक्राइब नाम देके अग्रेजी वर्ड देके आज जनता को ऐसे बर्गला दिया भारती जन्दा पार्टी ने ऐसे मोड पे खड़ा कर दिया के कीचड़ों से परिशाने जरा सी बारीस आ जरा जाती म किसी से चुपा नहीं है जनता रोज उसके चल रही है जनता रोज उस पर सब्सक्राइब तो चंता सब जानती है जनता को सब पता है पर सिर्फ और सिर्फ इन्होंने नाम बदलने का काम किया जो देरादून सुंदर दून के नाम से जाना जाता था आज उसको स्मार्ट सिटी का नाम देकर जनता को बरगलाने का काम किया भारती जनता पार्टी ने और बारती जनता पार्टी ने अधिकारे को सब्सक्राइब करें नजर आए क्योंकि स्मार्ट सिटी का जो काम पूरा होना था वो तो पूरा हो नहीं पाए यह जरूर है कि गड्डे जरूर स्मार्ट हो गये क्योंकि हर कौने में अब गड्डे जर नजर आ रहे हैं सब्सक्राइब करें आज स्मार्ट सिटी प्रजेक्ट को ले करके लोगों में काफी उमेरे जरूर ऐसा स्मार्ट सहर बनेगा जो अन्य जगहों के लिए अन्य शेहरों के लिए पिसाफ साविक होगा लेकिन पिछले पात साल के दौरान जिस तरह से इस कार्य में ढिलवाई की गई इस तहई इसमें अधिकार्यों की लापरवाई के हैं या फिर जो लोग इसकी मॉनेटरिंग कर रहे हैं इसको जुमेदारी दे गई है अब उनकी लापरवाई के हैं आम जंता को समस्याओं से द्वचार होना पड़ रहा है कई जगा एक्टिएट हुए हैं लोगों के घरों में सीवर का पानी तक आ रहा है इसके अलावा सबसे बड़ी बात यह है कि स्मार्ट येटी प्रजेक्ट को लेकर करके जो उमीदे त्रिवोजों के अंदर वो उमीदे एक तरह से कोई तरह से धारा साही हो गई है अब चाहे करें तो जाही रहे है को सवाल भी उठाएंगे बड़ा पत्शिकी में ज़वरू है कि पूरे मुद्धे पे साता क्वाचित हो रही है और सवाल उठना भी चाहिए जो सही चीजे है पर्जेक्रत में हो रहा है जन्ता हर लिए है उसको लीडर के सवाल चाहिए सब्सक्राइ索ार करना बहुत से प्रुदेश्टों में भी हैं और कई मिशाल हमारे प्रुदेश में देखने को मिला है तो समय सीमार tie गई इसका जवाबदारी किसकी सरकार की या अधिकारियों की क्योंकि जो समय सीमा रखी गई थी समार्ट सिटी का काम पूरा करने की वो तो चली गई लेकिन अब उनके पार्टी के विधायक कहते हैं अधिकारियों की गलती है तो फिर जो जिन्होंने काम कराना था सरकार की बॉड़ी ने क्या वो अधिकारियों पर नकेल नहीं कस पाए या फिर यूं कहा जाए कि वो काम कर जाना ही नहीं जानते थे और सबसे बड़ी चीज यह कि इसका खामियाज आखिरकार जंदा क्यों भूगते हैं जंता ही हर चीज को क्यों भूगतने के लिए सबसे आगे किया जाता है राजधानी देहरदून की सबी सड़के खुदी हुई हैं सबी नाले खुदे हुए हैं यहां तक कि राजधानी देहरदून का सबसे परसित बजार पर्टन बजार वहां के वेपारी परेशान हैं बरसात में स्थानिय विधायक जो खजान दास थे उन्होंने वेपारियों से माफ ही मांगे हाद जोड़े कहा कि इस बार माफ कर दो मैं दुबारा अभी क्योंकि आचार सहीता है अचार सहीता खत्म होने के बाद मैं काम करवा दूँगा लेकिन ऐसी क्या मजबूरी है कि विधायकों को हाद जोड़ना पढ़ रहा है और स्मार्ट सिटी का काम पूरा नह नहीं है हमारे नेतां की गल्ती नहीं तो तो मर्जी आखिरकार गल्ती है किसकी को पाताव जी कर लटेंश कर लीजिया हम जी नो इस आवाज आ रही है जैंशा आ पर है मेरी आवाज आ पर ये विलकुंआ से मैंने पहले भी कहा है देखी कोई भी कारी अगर हम करते हैं चैहे वह भारती जनता पार्टी हो कोंग्रेश हो या अन्य दल हो और किसी कार यह करने के लिए फ़ड़ा समय भी लगता है और वो कारी किस तरह का है उस पर एक विचानी बिंदू यह है कि अगर हमें केवल अगर हमें लाइट और बिजली पानी देनी थी तो एक चीज अकर हम करते तो वह समझा जाता था तो स्याथ परेशानी ना आती लेकिन वास्तों में जब सारी चीजें इकत्ती होकर और अमूल चूल परिवर्तन के लिए उस पर कारिये शुरू किया जाता है तो थोड़ी ब नासूस भी करेंगे ऐसा नहीं है उनको में मालूम है कि कीसी कारे करने के लिए थोड़ा सा वक्त भी लगता है और अबश्था भी होती है इतना जरूर है जो समय इसमें लगना चाहिए था वो समय इतना नहीं लगना चाहिए था लेकिन जवाब को लेकर कॉंग्रेस से कुछ पूछना चाह रहे थे हैं कि पंडे जी तो कोई स्वार नहीं करना चाह रहे हैं नहीं उन्हें पूरा क्यों परिसानियों से जंता जूज रही है उसको कौन देखेगा जिम्मेदारी लेगा लोगों के कई जगा पर हाथ पेट ऊड़े लोगों के घरों में कीवर का धंदा पानी अगर आ जा रहा है पल्टन बजार की जब अभी प्रिस्टिया उन्होंने तो पल्टन बजार की प्रिस्टिया वहाँ पर तेहरादून के हर अखेटर के लोग आते हैं अगर कोई वह गिर जा रहाए तो इसकी जवाब देही इसकी हो यह जवाब देही किसकी है सब्तादारी पार्टी को एग भूपर ठोपना नहीं है कि उनकी गल्ति है आपको अपनी जवाब देही को निजरीर करना होगा नीकानी का मार लीका आपके विदाय कहते हैं न कि अधिकारियों की आप कह रहें कि अधिकारियों की नहीं हमारी नहीं तो आखिरकार जब्दारी किसी है कि जनता की जोलोगों पर चल रही है आजी जी देखिए जैसे मैंने पहले भी कहा है अभी जब चुनाओं हुआ था तो चुनाओं के समय ही जब रूड़की में एक सभा हुरे तिमें सभा में था और उनके माद्धम से मुझे मालूम हुआ कुछ लोग ये भी कहते थे कि आज अगर हम चलते हैं तो यह सोच कर चलते हैं कि जो समय रूड़की से अहरीद्वार से देरा दून जब हम जाते थे तो उसमें घंटों घंटों जाम में फसेरे ते आज वो ही लोग हमारी बढ़ाई करते हैं वो एक सरकार की तारीफ करते हैं कुछ जगहें जैसे देरा दून में हैं अच्छे एक तरफ से जैस ठीक भी हुआ है और ठीक होता चला भी आ रहा है कहीं कहीं परेशानी जरूर है और परेशानी केवल इसलिए है कि जब दिखिए आम का माल लीजिए कोई सड़क बनाएंगे या कोई प्रोजेक्ट लेकर जबनाना चाहिए इसके लिए कि अगर कि परोजेक्ट गटेक्ट तरह करने पड़ रहे हैं और उस फ्रोजेक्ट के तहब थोड़ी परेशानी जन्ता को हो रहे हैं जाब परेशानी जबनाना पर एक होकुछ कह रहे थे और पबनची ने बहुत अच्छी बात कही सायद कि अगर सरकार का ध्यान सडक बनाने पर होता, स्मार्ट सिटी बनाने पर होता, सिवर लाइन पर बनाने पर होता, तो सायद ये दिक्कते जद्धा को ना आती, पर आगे वो अपनी बात रोग गए, वो मैं पूरी कर देता हूँ, भारतिय जंता पार्टी ने विकास कारियों पे ध्यान ना देकर सिर्फ उत्रा खंड को मुख्य मंतरी बदलने पर ही ध्यान दिया है, और वो बहुत अच्छे से भारतिय जंता पार्टी ने उत्रा खंड में करके दिखाया है, तिर्वेंदर सिंग रावज जी को चार साल में बदल दिया, फिर दूसरे मुख्य मंतरी अच्छे जी आए, उनको एक-दो महीने में ही चेंज कर दिया, तो भारतिय जंता पार्टी का ध्यान हमेशा अपने मुख्य मंतरियों को चेंज करने पर रहा, विकास की तरफ ध्यान नहीं कया, और विकास नहीं कर भाए, इस्मार्ट सिटी मैंने पहले भी कहा कि स्मार्ट के नम से लोग बहुत मसूर हुआ करता था कि हम नहीं कहीं जाते थे बहार जाते थे, तो लोग की सुन्दर दून के नाम से आपका धून बहुत सुरत है, तो वही अंग्रेजी वर्ट करती या स्मार्ट सिटी में आज खड़े हैं, सड़के हैं, तो भारतिय जंता पार्ट विकास कारिये किना देता हूँ आप सुनिये मेरी बात मैं पूरा मुखा मिलेगा आप मेरी बात सुनियेगा आप उसमेह आप कैसे कह रहे हो दूसरी बात बदा दे आपको चाहता हूं। मेरा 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 की जवाबदारी कौन लेगा मेरा सवाल केवल इतना है की जो smart city का काम समय पर पूरा होना था जिसके लिए पूरी ये कहा जा सकता है की पूरी उसके लिए design बना दिया गया था पुरा समय बता दिया गया था कितने समय में कौन सा काम होगा और किस समय पर क्या चीज़ पूरी हो जाएगी उसके बावजूद भी 2022 आ गया है लेकिन सडकों में आज भी गड़े हैं जो नाले बनने थे सिवर लाइन बननी थी वो भी अधूरी है यहां तक कि यह उसका खामियाजब आम जन्मानस को भुकतना पड़ रहा है लेकिन जवाबदारी किसकी है कौन इसको अपने सर पर लेगा इसका पता नहीं सरकार कह रही है अधिकारियों की गलती है अधिकारी कहते हैं समय कोबिट के चलते हम नहीं कर पाए काम लेकिन पुल मिलाकर ये कहा जा सकता है कि जो जवबदारी है वो कोई लेने को तयार नहीं है और इसका खामियाजा जन्ता को भुगतना पड़ रहा है तो अमर जी मेरे सवाल किवल इतना है आप से किवल आकरी सवाल है मेरा कि आखिरकार किसकी गलती गलती किसकी रही कि समय पर काम नहीं हो पाया और जो सड़कें आज भी खुदी है कि पूरिवारी के साथ सरकार पूर्वारी के साथ कारी के सुरू किया लेकिन देव यह आपदा के कारण कुछ नहीं कर सकता अचए हो किसी की परकार हो बीच वीच में हमारे देश भी तो उनका भी हमें ध्यान रखना पड़ा उसमें कार्यों का ध्यान रखना पड़ा और मातर अभी तीन महीने हुए हैं ठीक हमने एक 2021 तक उसे प्रोजक्ट पुरा करा था लेकिन अभी तीन महीने हुए हैं करोना काल यह देविया अपना हमारे उपर पड़ी यह घोर संकट जो पड़ा इसमें थोड़ा काम सलो हुआ पाया और कई तरह के एक साथ प्रोजक्ट शुरू किये पर एक साथ प्रोजक्ट कार्य कर परगति पर हुए प्रोजक्ट क्या है कौन से प्रोजक्ट है इसी प्रोजक्ट सुचारू करके दिए उन पर काम चल रहा है ऐसा अप जंता को बताईए जो कभी सपना हुआ करता था कि रेल उत्रा खंड में पहुंचेगी आपको बदाया आपने चाली साल की बात कि दिया आप पर रेल पर जाओ और पर जो चला जा रहा है आने बाते दो जार बाते ड conference की सब्सक्वार करनेक हम बताने हैं कि आ남 अंगरे बता देता हूं ग़र कौन सी आप आप आई यह जंता हमारी सरकार में आपने आधा लिटर दूद चुरानवर पे लिखा दिया जो आपके हली कोप्तर में आपको जानकारी दे दू उत्रा खंड में आपके नेता बाते जंदा माल्टी के नेता है आपको जानकारी होगी उत्रा खंड आए और प्रेड गिराउन में उन्होंने आती के नेता भार्टे जंदा पार्टी के नेता के इस्कुटर के बारे में बात की दी चलिए चलिए समय बहुत कम है में आपको पता देना चाहता हूं समय बहुत कम है मैं आखरी कमेंड लूँगा आकरे कारus तरह से παमर्ट उनफर चीचर और चीपमर्ट उनमें कि अप क्या लगता है कि जो टाइमिंग थी आपने का तीन महीने का समय थोड़ा आगे हो सकता है लेकिन जिस तरीके से सितिया दिख रही हैं जिस तरीकों से सड़कों के हालात हैं नालियों के हालात हैं इसके साथी पल्टन बजार के हालात हैं उमीद नहीं लगती है कि तीन महीनों म तुद भी यह माना जा रहा है कि गलती आपकी भी है और गलती उन अधिकारियों की जिन्हों ने समय पर काम पूरा नहीं किया मानते हैं आप इस बात को उन्हें सरकार इस्थापित होने जा रहे हैं आप 10 के बाद देखेंगे और 10 के बाद उन्हें जब भारते जिन्ता पार्टे के सरकार बनेगी और इस पर एक अमूल चूल परिवर्तन आपको देरा दूर के अंदर देखने को मिलेगा और आप देखेंगे कि कुछी समय में जह कम्या रहे गई थी और इसमाट पूरी तरह से जहाएं आप मेरी बात सुनीजें जा रही है और जन्ता आप आप अपर जो प्यार और सने भारते जन्ता पार्टी को उत्राखंड की सरकार जो जन्ता ने दिया उसके माद़ान से जेसी सरकार बनेगी इस पर आप इतनी तेजी से हमारे सरकार उसपर काम करेंगी कोई निया सरकार जो प्यार करती है तब मुझा कि इसमें बीशी सरकारी को जो समय पर काम नहीं वा जी जी इनकी आवाज में आपकी बात समझ नहीं सुननी पाया मैं मैंने का लगता है आपको कि सरकार की भी गलती थी और अधिकारियों की भी गलती थी जो समय पर काम नहीं हो भाए स्मार्ट सिटी का उचीज को तो मैं पहले भी कह चुका हूँ कि पवंजी ने एक बात बहुत अच्छी की थी, कि ना स्मार्ट सिडी पर ध्यान रहा हमारी सरकार का, ना सीवर पर ध्यान रहा, ना और किसी प्यास का रहा है, यह बहुत अच्छी बात करें इनोंने, आगे बात रोंग दी थी, आज आज कांग्रेस के साथ है, और जन्ता उत्रा खंड में 2022 में सरकार बनाने जा रही है, और उत्रा खंडियत के साथ, हरीश रावजी के मिसन के साथ, जन्ता आज पर्देश की जन्ता साथ खड़ी है, हरीश रावजी ने बहुत ऐसे विकास कारे किये, जन्ता हितने काम क आपने सायद अपने पूर मुख्यों मंद्री के इस्टिंग नहीं देखे उन्होंने क्या कारिये कि हैं यह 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 चीज ठीक नहीं है कहनी यह दुनिया जानके समार यह तो यह ते बीजेपी और कॉंग्रेस के नेता जो डिबेट में ही लड़ते वे नज़र आए लेकिन जनता की जो समस्या है जो लोगों को आज भी गड़ों पर चलना पड़ रहा है उस पर कुछ बोलने से कतराते वे नज़र आते हैं लेकिन यह जरूर है कि 10 मार्च को उनकी सरकार बनेगी इसी के गुड़गान वुकाते क्या टहें वे नज़र आ रहे हैं लेकिन स्मार्ट सिटी का काम समय पर पूरा ना होने का खाम याजा जनता को ज़रूर भुगतना पड़ रहा है लेकिन इसको लेकर ना तो बीजे पी ये कहती वे नज़र आ रही है कि गल्ती हमारी है और ना ही उत्राखंड के वाधिकारी जो स्मार्ट सिटी का काम कर रहे हैं और कुल मिला के खाम्याजा केवल आम जनता को ही भुगतना पड़ रहा है लेकिन अब इंतजार दस मार्च का भी है कि दस मार्च को उत्राखंड में किसकी सरकार बनती है और सरकार बनने के बाद फिर इंतजार होगा कि स्मार्ट सिटी का काम कब तक पूरा होगा तब तक के लिए हमें दीजिये ज़ाज़त नमस्कार जय हिंजय भारत जय उत्राखंड